हेलो विवर्स, वेलकेम टू माई यूटूब चैनल इस वीडियो में आज मैं आपको बताने जा रही हूँ नवरात्री पूजन का महतव और किस प्रकार नवरात्री का पूजन किया जाता है नवरात्र में कञ्णा पूजन का विशेश महतव होता है अस्टमी वे नवमी तिथी में दो से नौ वश की कन्याओं का पूजन किये जाने की विशेश परंपरा है धरम गरंतों के अनुसार कन्या शाक्षात माता का सवरूप मानी जाती है नौ कन्याओं को नौ देव्यों के पृतिविम के रूप में पूजने के बाद ही भक्त का नवरात्र वरत पूरा होता है अपने सामर्थ की अनुसार कन्याओं को भोग लगाकर दक्षना देने मात्र से ही मादुर्गा परसन हो जाती है सबसे पहले जान लेते हैं कन्या पूजन का महत्व एक कन्या की पूजा से एश्वरिय, दो कन्या की पूजा से भोग और मोक्ष, तीन कन्या की पूजा से धर्म, अर्थ वेकाम, चार की पूजा से राजेपद, पांच की पूजा से विद्या, छै की पूजा से छै प्रकार की सिद्धी, साथ की पूजा से राजे, आठ की पता और नौ की पूजा से पृत्वी के पृभूतत्व की प्राप्ति होती है कन्या पूजन में 2 से 9 वर्ष तक की कन्याओं की पूजा करनी चाहिए इससे कम यह इससे जादा उमर की कन्याओं की पूजा वर्जित है अपने इच्छा के अनुसार नौ दिनों तक अत्वा नवरात्र के कन्याओं को भोजन के लिए आमंतरित करें कन्याओं को आसन पर एक पंगती में बिठाएं इसके बाद उन्हें अपने सामर्थे के अनुसार भोजन कराएं भोजन में मीठा आवश्य ही हो इस बात का आपको विशेश रूप से ध्यान रखना चाहिए भोजन के बाद कन्याओं के पैर धुला कर विदीवत कुम-कुम से तिलक करें तथा दक्षिना दे कर हाथ में फूल लेकर प्रातना करे इसके बाद वो फूल कन्याा के चरणों में अरपन कर उन्हें समान के साथ विदा करें तो दोस्तों आज मैंने आपको इस वीडियो में कन्या पूजन का मेहतव और कन्या का पूजन आप किस परकार करें इसके बारे में बताया है अगर आपको मेने द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए अपने दोस्तों के साथ अपने प्रेजनों के साथ इस वीडियो को शेर कीजिए इसके साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा ताकि आप डग हमारे द्वारा नए नए अप्लोर्ट की जानकारी पहुंच सके थैंक्स पूर वाचिंग मैं वीडियो हैवा गुड डे